NCERT टेक्स्ट बुक हमारी जो physics की किताब है उसमें से chapter wise, page number wise कौन कौन से इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, या फिर कौन से इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स हैं, फिर चाहे वो एग्जाम्पल हो चाहे वो आपका एक्सरसाइज का क्वेश्चन हो बच्चों। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम यही देखेंगे कि पूरा NCERT यानी आपका चैप्टर वन से लेकर के लास्ट वाला चैप्टर सेमीकंडक्टर तक कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उसे हम पूरा कवर करने वाले हैं। सो फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले make sure that you people are a part of this beautiful family. Subscribe कर लीजिएगा and don't forget to press the bell icon, क्योंकि हम लोग लाइव सेशन लगातार चाणक्यनीति 4.0 के माध्यम से आपके सामने आते जा रहे हैं बच्चा, तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो एक और चीज करना है, जल्दी से आपकी NCERT टेक्स्ट बुक खोल लीजिए और जैसे जैसे मैं वीडियो में आगे बढ़ते जाता हूँ पेज नंबर वाइज आप टिक मार्क्स करते जाना, राइट। वही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और वही सब कुछ आपको एग्जाम में बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। दो सवाल बहुत ज्यादा बच्चे पूछते हैं, इवन लाइव सेशन में पढ़ाता हूँ तब भी पूछते हैं कि सर हम physics में अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं, क्या आपके वीडियो लेक्चर्स देखें तो हो जाएगा। बच्चों विश्वास मानिए, पिछले चार से पाँच साल का इतिहास है कि चाणक्यनीति की कोई भी एपिसोड, चाहे वो चाणक्यनीति 2.0 हो, 3.0 हो या 4.0 हो, उन वीडियोस को देखने के बाद आपका कॉन्फिडेंस यहाँ रहता है ना, तो वो यहाँ आ जाता है, राइट। तो आप बिंदास होकर के physics के सभी वीडियो लेक्चर्स को अच्छे से फॉलो, और जो भी मैं टिप्स आपको देते रहूंगा बीच बीच में आकर के, उन्हें भी अच्छे से फॉलो करते रहना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर वाइज। बट बच्चों वही रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं, अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं बच्चों तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, because चाणक्यनीति 4.0 बहुत अच्छे तरीके से तीन चैप्टर हो चुके हैं और आगे 15 से 16 दिन में आपका पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा। मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो देखिए पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आपके सामने आ जाती है। ये देखिए, ये पूरा का पूरा शेड्यूल्ड है, तो फटाफट जरूर ज्वाइन कर लेना बच्चा लोग। कुछ नहीं करना है, be a part of beautiful family and like वाला बटन दबा करके ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिएगा। जितने ज़्यादा बच्चों का प्यार मिलता है हम सभी एडुकेटर्स को यही तो चाहिए होता है, आप सभी बच्चों का प्यार। और मैंने अपनी सब कुछ छोड़ रखी है, जॉब वगैरह सब कुछ, I am fully dedicated for you my बच्चा party. So it would be great if you support your Baba SSP. आइए बढ़ते हैं आगे। चलिए बच्चों, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक, यानी यहाँ पर पहला चैप्टर और दूसरा चैप्टर मिला करके आपके नीट में जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक कहा जाता है, लेकिन बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें, CBSE बोर्ड की बात करें, तो पहला और दूसरा ये इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंदर आता है। ऑलमोस्ट आठ मार्क्स का आप जो है क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। हाल ही में CBSE ने जो अपना सैंपल पेपर रिलीज किया था वहां से भी इस पर से क्वेश्चन आए हुए थे। तो इतने सालों के एक्सपीरियंस को देखते हुए बच्चा लोग, मैं आप लोगों के सामने सारी बातें रखूंगा एंड ट्रस्ट मी, इन सभी टॉपिक्स को हम चाणक्यनीति 4.0 के अंदर कवर कर रहे हैं, सब कुछ पढ़ा रहे हैं फ्री में। आप सब बच्चों का प्यार मिलता है और उसी के बदौलत हम ये डिलीवर कर पाते हैं। तो जरूर चाणक्यनीति 4.0 को देखा करिए, रात को 8 से 11, 3 घंटे नॉन स्टॉप खड़े होकर के मैं पढ़ाता हूं बच्चा लोग, ठीक है। तो ये नोट डाउन कर लो बच्चों, पेज नंबर 27 पर है इलेक्ट्रिक फील्ड हमें निकालना होता है डाइपोल की वजह से on the axis and on the equator line. And, uh, कुछ कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगा जो कि बड़ी जेन्युइन चीज़ें हैं। कई सारे बच्चों के, uh, किताब में जो है इस बार वो टॉपिक नहीं है जो CBSE ने डिलीट करवा दिया है, राइट। तो आपके पास जो किताब आया तो कुछ बच्चों का कंसर्न होता है कि सर, अ, सिलेबस तो पूरा आ रहा है तो डिलीट वाली बात ही नहीं। तो वास्तव में उन्होंने जो नया वाला प्रिंटिंग आया है ना, उसमें जो डिलीटेड टॉपिक है वो नहीं है, तो घबराइएगा नहीं। हो सकता है पेज नंबर आगे पीछे हो, लेकिन ये टॉपिक को नोट डाउन कर लो, ठीक है। ये 3 से 5 मार्क्स में अक्सर पूछे जाते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें वही इक्वेटर पॉइंट, जैसा कि मैंने आपको कहा कि एक्सिस पे एंड इक्वेटर पे ये डेरिवेशन कराया जा चुका है। और अगर आप इस चैनल का हिस्सा हो बच्चों, इस, अ, फैमिली का S S P N, true S S P N हो, तो विश्वास मानो मेरा, मैंने आज के एक साल पहले लगातार 5 घंटे की एक वीडियो बनाई है जिसके अंदर पूरा पूरा चैप्टर 1 से लेकर के चैप्टर 15 तक सारे इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है। आप खाली सर्च करिएगा all the derivation of physics by Sachin sir, वो वीडियो आपको मिल जाएगी, उसे जरूर आप देख लेना, मैं कमेंट में भी पिन कर दूंगा। आगे बढ़ते हैं। यस, ये एग्जाम्पल 1.11, इसे अच्छे से कर लीजिए, पेज नंबर 35 से 36, अ, नंबर के आसपास आपको मिलेगा और ये 2 से 3 मार्क्स में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो ये वाले क्वेश्चन को, राइट। इसके बाद अगर हम बात करें तो पेज नंबर 38 पर है और ये है आपका field due to uniformly charge infinite plane sheet, जिसका फॉर्मूला आप सब लोग डिराइव कर चुके हो, which is E is equal to sigma divided by 2 epsilon naught, right. यहाँ पर गिवन भी है, पेज नंबर भी है, तो नोट डाउन करते रहना साथ साथ में। चलिए आगे बढ़ते हैं। Example 1.13 you can expect, page number 40 पर है और ये है आपका 2 से 3 मार्क्स का, सारी चीजें, सारा डिटेलिंग मैंने यहाँ पर दे रखा है। एक और बात आप लोगों को शेयर करना चाहूंगा कि हम लोग की जो भी डेली क्लासेस होती है, मैं जो भी लाइव सेशन लेता हूँ उसका नोटिफिकेशन तो आता ही आता है, साथ ही साथ क्लास के सारे हैंड रिटन नोट्स जो भी मैं यहाँ लिखता हूँ वो भी आपको मिलता है टेलीग्राम पर। तो टेलीग्राम जुड़ना आपको जरूर चाहिए क्योंकि वहां पर इवन आज का ये जो चल रहा है इंपॉर्टेंट NCERT pagewise, ये भी मैं टेलीग्राम में देता हूँ, राइट। तो SSP Telegram link description box में है, ज्वाइन कर लीजिएगा। चलो नेक्स्ट चलते हैं, पेज नंबर 54 पर है potential due to a point charge, ये आपका सेकंड चैप्टर आ जाता है, एक्सपेक्ट कर सकते हो 2 से 3 मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ से बनता है, इसको 2 से 3 मार्क्स में कंसिडर कर सकते हो। The next one is also very important, that is potential due to electric dipole, page number 55 से 56 पे आपको मिलेगा। इस पर से आप एमसीक्यू भी एक्सपेक्ट कर सकते हो कि, अ, पोटेंशियल एक्सिस पर क्या होगा, डाइपोल के एक्सिस पर क्या होगा, इक्वेटर पर क्या होगा, आप ऐसे भी एमसीक्यूज यहां से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं बच्चा लोग, ऑल राइट। तो नेक्स्ट है आपका the parallel plate capacitor, page number 74 से 75। एंड अगेन 2 मार्क्स का न्यूमेरिकल भी होता है, कभी-कभी 3 मार्क्स में भी आ जाता है, इवन डेरिवेशन के फॉर्म में भी आता है, और 5 मार्क्स के क्वेश्चन में भी ये चीज बन जाता है। आगे बढ़ते हैं तो आगे है effect of dielectric on capacitance. बहुत अच्छे तरीके से चाणक्यनीति के एपिसोड नंबर 2 में मैंने ये चैप्टर करवाया हुआ है कि कैपेसिटर के दो प्लेटों के बीच में स्लैब रखते हैं तो कैपेसिटेंस के टाइम्स बढ़ जाता है। 75 से 76 नंबर के पेज पर है। यहाँ से न्यूमेरिकल्स भी बहुत अच्छे तरीके से आते हैं, तो आपको ये टॉपिक को बहुत अच्छे से कर लेना चाहिए। अब बात करते हैं energy stored in a capacitor. ये बच्चा लोग आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन ये सिर्फ एमसीक्यू के फॉर्म में है और इसके साथ साथ इसका डेरिवेशन भी नहीं है। डेरिवेशन तो बिल्कुल नहीं है क्योंकि ये, ये सिलेबस से जा चुका है, बट ऐसा बताया गया कि इसका सिर्फ इक्वेशन यानी कि जो फॉर्मूला आपके पास में आएगा which is half C V square, आपको सिर्फ इसी से लेना देना है, ठीक है। नो डेरिवेशन, नथिंग, कुछ नहीं, लेकिन आपको किससे लेना देना है, इक्वेशन के साथ, क्योंकि ये लिखा हुआ है CBSE का जो पैटर्न आप देखेंगे तो पेज नंबर 80 से 81 पर है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं हम लोग करंट इलेक्ट्रिसिटी की। यस, बाय मिस्टेक बच्चा लोग यहाँ पर 2021 किया हुआ है, स्लाइड हम लोगों ने यूज़ किया है तो बाय मिस्टेक ये 2021 हो गया है, उसके लिए माफ़ी चाहेंगे, बट ये 2023 के लिए है, ठीक है। तो अब चलिए करंट इलेक्ट्रिसिटी पर चलते हैं। तो करंट इलेक्ट्रिसिटी 7 मार्क्स का चैप्टर, और यहाँ से देखिए क्या आता है। तो यहाँ से सबसे पहले <laughs> यार बच्चा लोग ये वाला टॉपिक तो ऐसा है कि मैं क्या बताऊं, ये टॉपिक ऐसा है कि अगर आप आंख बंद करके भी किसी से पूछेंगे आज के 10 साल बाद भी अगर CBSE जीवित रही, हालांकि बदलना चाहिए इंडियन एजुकेशन सिस्टम, तो अगर CBSE जीवित रहा तो जरूर CBSE बोर्ड वाले ये सवाल पूछ लेंगे, drift speed, drift velocity derivation, J और एनईवीडी के बीच में रिलेशन, ये सारी चीज़ें। पेज नंबर 97 से 98 पर आप इसको एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ये आपकी किताब में है। ये बहुत अच्छे तरीके से डेरिवेशन चाणक्यनीति 4.0 के अंदर पढ़ाया जा चुका है, तो जरूर आप इन वीडियोस को देख लीजिएगा। 3.1 मैंने अपने सेशन के अंदर करवाया है, पेज नंबर 99, 2 से 3 मार्क्स का क्वेश्चन, और ये आपका एग्जाम्पल है 3.1 का ए। 3.2 इसे भी आप अच्छे से कर लीजिए, पेज नंबर 100 पर है, 2 से 3 मार्क्स। 3.6 बैटरी से रिलेटेड है, पेज नंबर 116, 118, 2 से 3 मार्क्स। टिक मार्क्स प्लीज करते रहना, कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं कर रहे हो तो देखो क्या होगा कि एक टाइम ऐसा आ जाएगा जहां पर आप बहुत सारे लोगों को ढूंढ रहे हो और बहुत सारे लोग जो होते हैं वो इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं। यार हम जैसे लोग तो क्या होता है पढ़ाते हैं, हमें नहीं फ़र्क पड़ता कितने लोगों ने देखा, कितने व्यूज़ आए, क्या है, टू द पॉइंट बात करेंगे। और ऐसे बहुत कम टीचर्स होते हैं, उन टीचर्स के जज्बे को हम लोग सब सलाम करते हैं, सभी टीचर्स का रिस्पेक्ट करते हैं। बट कुछ लोग ऐसे आ जाएंगे बच्चा लोग जो आपको बोलेंगे कि ये ऐसा ही आएगा, ये ऐसा ही आएगा, इसको ऐसे ही करना है, ठीक है, एक दिन पहले हो जाएगा। अब पॉसिबल ही नहीं है भाई, तो क्यों उतना लंबा सोचना। अगर आप सच में चाहते हो मार्क्स लेकर के आना, अभी नहीं पढ़े हो आज से स्टार्ट करोगे तो हो जाएगा, बट अगर 2 दिन पहले बात करेंगे तो सिर्फ पास होकर के आइएगा, उसे क्या पास होने का क्यों दिमाग में लेकर के चलना, जब शुरू से ही कोई इंसान आपकी इतनी मदद कर रहा है तो आप वो सारे पॉइंट्स अगर सोच लेते हो, वो सारा पॉइंट कवर कर लेते हो, तो सब कुछ हो जाना यार, है ना। तो देर मत करिए क्योंकि समय सब कुछ है, वो एक बार चला गया बच्चों तो फिर वापस आने वाला नहीं है। चलिए नेक्स्ट है आपका वेस्टर्न ब्रिज, पेज नंबर 118 से 119, और ये आपका 5 मार्क्स का टॉपिक है, करेक्ट।
आगे बढ़ते हैं, ये बाय मिस्टेक ये बच्चा लोग उस पर ध्यान नहीं दीजिएगा। 2021 ये है आप लोगों का 8 मार्क्स का चैप्टर और इसमें से हम magnetic effect of magnetic current वाले चैप्टर में से क्या क्या इंपॉर्टेंट देखते हैं वो देखिए। तो सबसे पहले है magnetic field due to a current carrying element, Biot Savart law, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, शुरुआत में ही पेज नंबर 143 पर ही आ जाता है। इसके बाद बात करें तो magnetic field on the axis of a circular current loop, right, ये है, इसका इक्वेशन है, डेरिवेशन बहुत कम चांसेस का पूछ ले, पेज नंबर 145 146 पर है। आगे बढ़ते हैं, Ampere circuital law, page number 147, right. Next पर चलें तो यस एग्जाम्पल 4.8 एंड ये है आप लोगों का यहाँ से कि एक कंडक्टर के अंदर मैग्नेटिक फील्ड और कंडक्टर के बाहर मैग्नेटिक फील्ड, ये हमें करना है। एंड जो बच्चे इस वक्त मुझे देख रहे हैं, प्रीमियम में चल रहा है वीडियोस, बहुत सारे बच्चे कमेंट करें कि बाबा आज की क्लास, आज की क्लास। सच बता रहा हूँ बच्चा, एंकल में इतना गंदा मोच है कि वो ठीक नहीं हो रहा है। उसकी वीडियो भी मैंने एसएसपी ब्लॉग पे डाली है, शुक्ला जी के चक्कर में हुआ है। शुक्ला जी को देख के हम उछल रहे थे और सडनली जो ये पैर होता है वो पूरा ऐसे हो गया था, 3-4 दिन तक सोया नहीं था, इतना दर्द था, इसलिए बीच में लाइव क्लासेस नहीं कर पाया। बट इस दर्द में भी मैं लगातार 3 दिन तक 3 घंटे खड़ा था और सुबह से आज ऑफिस में आके बैठा हूँ। पूरी कोशिश किया हूँ कि शाम को लाइव जाना है, लाइव जाना है, लेकिन वो अभी है ना, क्योंकि खड़े रह रहे हैं लगातार तो सूजन बढ़ गया है, जिस वजह से मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा सा रेस्ट ले लूँ। तो आज के लिए ही, इसीलिए अब फिर भी इतने दर्द के बावजूद भी ये वीडियो आप लोगों के लिए कर रहा हूँ। ये मैं कल करता, बट मैंने कहा नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए बच्चों तक ये मैसेज जाना चाहिए कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसीलिए आपका जो magnetic effect of electric current ये वाला चैप्टर है, ये हम लोग कल कर रहे होंगे, राइट। अभी वीडियोस बहुत सारे बच्चे देखेंगे सर किसके लिए बात कर रहे हैं, तो चाणक्यनीति 4.0 में चौथे एपिसोड की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। सोलेनॉइड, यस सोलेनॉइड का सिर्फ फॉर्मूला, नो डेरिवेशन, ये है ही नहीं सिलेबस के अंदर, सिर्फ फॉर्मूले पर ध्यान रखना है। पेज नंबर 151 152 पे है सोलेनॉइड। उसके बाद बात करें बच्चा तो force between the two parallel current carrying wire में एम्पियर सर्किटल लॉ का यूज करके पेज नंबर 154 156 पर है। ये example 4.10 is also very important. Yes बच्चा लोग, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका torque on a rectangular current carrying loop in a uniform magnetic field. ये है आपके पेज नंबर 157 एंड 158 के आसपास। 3 से 5 मार्क्स का क्वेश्चन आपके CBSE के अंदर इससे बनता है। अ, अगर आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे तो कई बार ये सवाल पूछे जा चुके हैं। आगे बढ़ें तो आगे हमें दिखता है the magnetic dipole moment of a revolving electron, EVR by two इसका आंसर आ जाता है। 162 से 163 पर ये गिवन है और बहुत जल्द हम लोग चाणक्य 4.0 यानी कल ही, बहुत जल्द क्या मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, कमाल करते हो बाबा एसएसपी, कल ही तो है मंडे, ठीक है, आज संडे है, अभी शूट कर रहे हैं इसको, तो कल हम लोग ये चैप्टर पूरा कर रहे होंगे बच्चा लोग। और जो बच्चे बाद में रिकॉर्डिंग देखेंगे उनसे मैं कहना चाहूँगा 4.0 की प्लेलिस्ट को जरूर विजिट कर लेना, ये आपके लिए जड़ी बूटी रामबाण का काम करेगी।
नेक्स्ट है बच्चा लोग the moving coil galvanometer. Yes, इसमें दोनों टॉपिक आप ले लीजिए। गैल्वेनोमीटर को जब हम एज अ एमीटर यूज़ करते हैं, शंट लगाते हैं, और गैल्वेनोमीटर को एज अ वोल्टमीटर लगाते हैं तो वोल्टमीटर यूज़ करते हैं, तब हमें क्या लगाना पड़ता है, सीरीज रेजिस्टेंस, जिसकी वैल्यू ज़्यादा से ज़्यादा होती है। दोनों टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार सवाल आता है पेज नंबर 163 से 165, and you can see the question is about 2 marks, 3 marks and 5 marks. Right बच्चा लोग, 4.13 is also a very important question, page number 165 to 166। And ये सारे क्वेश्चन चाणक्यनीति 4.2 का जो चैप्टर में हम कल करेंगे मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म, वहां पर मैं ये करवाने वाला हूँ। ओके, आगे बढ़ते हैं। यस, 2023 के लिए ही है, वो दो स्लाइड पे गलती हो गई थी बच्चा लोग। ये चैप्टर 8 मार्क्स का, and electromagnetic induction and alternating current. आइए देखिए, ये दोनों चैप्टर आपका ईएमआई और एसी मिला करके 8 मार्क्स का है। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट है सबसे पहले तो मोशनल ईएमएफ आ जाता है, पेज नंबर 212 213 पर है, 3 मार्क्स 5 मार्क्स यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट है आपका एसी जनरेटर, डेरिवेशन नहीं है, सिर्फ इसके फॉर्मूले को अच्छे से कर लीजिएगा, V is equal to V M sine omega T, page number twenty twenty four two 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 four two two six के ऊपर है ये। आगे बढ़ें तो 6.11 ये आपके NCERT का एग्जाम्पल है जिसे आपको करना चाहिए, पेज नंबर 226 पर है। इसके बाद बच्चा लोग AC voltage apply to resistor, मैं तो कहूँगा कि AC voltage apply to resistor, capacitor और साथ ही साथ में इंडक्टर, तीनों अच्छे से कर लीजिए एंड इंतजार करिए चाणक्यनीति 4.0 का एपिसोड नंबर 4 5 5 6 7 बैक टू बैक क्लासेस है बच्चों, सब कुछ करवा रहा हूँ चाणक्यनीति 4.0 के अंदर। Trust me, you will be in love with physics if you have started your physics with this channel and with this Chanakya Niti 4.0, right. तो पेज नंबर 234 236 पर है। इसके साथ ही है इंडक्टर, जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा, इनमें से क्वेश्चन अक्सर आ जाते हैं। इसके बाद कैपेसिटर, यस, किताब से पढ़ोगे थोड़े प्राण निकल सकते हैं, मैं बहुत अच्छे तरीके से समझाऊंगा। जो बच्चे ऑलरेडी चैनल पर हैं, बहुत सालों से पढ़ रहे हैं, वो सब लोग बहुत पुराने लेक्चर्स ऑलरेडी देख चुके हैं। आप बच्चे जो 2023 में तैयारी करने वाले हैं वो चाणक्यनीति 4.0 के प्लेलिस्ट के साथ चिपके रहिए। इसके बाद है AC voltage apply to a series LCR circuit, जहां पर इंपिडेंस आ जाता है। ये सारे क्वेश्चन बहुत आपके इंपॉर्टेंट है, पेज नंबर 244, 247 पर। आगे बढ़े बच्चा लोग तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ये इकलौता ऐसा चैप्टर है जहां पर प्रेडिक्शन आसानी से किया जा सकता है कि यहाँ से क्या सवाल पूछता है। यहाँ से इसकी टोटल इस चैप्टर के अंदर 9 प्रॉपर्टीज है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की, उसे आप अच्छे से कर लीजिए। एंड इसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के एप्लीकेशन है, लाइक एक्सरेज का कहाँ यूज़ होता है, एक्सरेज का रेंज कितना होता है, इंफ्रारेड का रेंज कितना होता है। इसके साथ साथ बच्चा लोग आपको आ, सारे के सारे विजिबल रीजन जो हैं, फिर ये सबका जो एप्लीकेशन है ना, कोई कौन कहाँ यूज़ होता है, रडार में क्या यूज़ करते हैं, ठीक है, एरोक्राफ्ट, एरो एरोप्लेन में कौन सी वेव्स यूज़ होती है, वो सारे के सारे एप्लीकेशन जो है आपके NCERT में इस चैप्टर के पीछे दिए होते हैं, उन्हें अच्छे से करके जाना है और वही मैंने यहाँ पर लिखा भी है।
ये पीछे चला गया शायद मैं, जस्ट अ सेकेंड, यस आगे का बटन दबाना था। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम कैरेक्टरिस्टिक जैसा कि लिखा मैंने पेज नंबर 280 से 283 पर। उसके बाद बच्चों आ जाते हैं आगे, तो yes the most dangerous chapter for the बच्चा पार्टी, बट ट्रस्ट मी बहुत प्यारा चैप्टर है। हालांकि इन चैप्टर्स को मैं अभी हाल ही के दिनों में जब मैं नीट पढ़ा रहा हूँ प्रचंड बैच में भी, आपके दो बैचेस चलते हैं फ्री में यूट्यूब पे, एक होता है आपका लाइव सेशन रात को 8 से 11 चाणक्यनीति 4.0, दूसरा है प्रचंड बैच। प्रचंड बैच में वीडियोस थोड़े से रुके हुए हैं, लाइव नहीं करा पाऊंगा क्योंकि हालत ख़राब है, एक ही बार 3 घंटे खड़े हो सकता हूँ, लेकिन बैठ बैठ करके मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ बच्चा लोग। और सेमी कंडक्टर यानी 12वीं क्लास का पूरा नीट खत्म होने वाला है, सिर्फ सेमी कंडक्टर बाकी है जो कल शाम को अपलोड हो जाएगा आपके इस चैनल पे। कम से कम 3 से 4 घंटे की वीडियो है सेमी कंडक्टर की, आप वो 3 से 4 घंटे की वीडियो देख लोगे ना, सेमी कंडक्टर खत्म। 4 से 5 घंटे की क्लास है रे ऑप्टिक्स और 4 से 5 घंटे की क्लास है वे ऑप्टिक्स। लाइव पढ़ाया मैंने डेली डेढ़ डेढ़ घंटे प्रचंड बैच में। अगर आपने वो कर लिया, ट्रस्ट में आपको चाणक्यनीति 4.2 की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इतने डीप में और इतने बेहतर तरीके से मैंने कराया। कहाँ पे? प्रचंड बैच में। कहाँ है सर ये? यूट्यूब पे। कहाँ, कौन से यूट्यूब पे? आपके इस ब्यूटीफुल प्लेटफॉर्म पर। If you are a true SSPN, do not forget to check out Prachand batch का playlist which is given in description box as well. चलिए तो मैं बताता हूँ बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से। TIR बहुत बार पूछा जाता है, 319, 322, 3 से 5 मार्क्स। उसके बाद रिफ्रैक्शन बाय लेंस है बच्चों, पेज नंबर 325 से 326। अब आप सोचेंगे सर कैमरे में देखें इधर, तो सामने स्क्रीन है वहीं पर देख रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़े तो रिफ्रैक्शन थ्रू अ प्रिज्म, ये पेज नंबर 330 से 331, here you can see that, yes. चलिए आगे है interference of light waves and Young's experiment. ये आपका वे ऑप्टिक्स, वे ऑप्टिक्स में से हाइजनबर्ग तो रहता ही रहता है, उसके साथ एक YDSE आ जाता है और कभी-कभी डिफ्रैक्शन से क्वेश्चन आ जाते हैं, पेज नंबर 362 से 364 पर ये आप एक्सपेक्ट करिए। फिर आपका सिंगल स्लिट, जैसा कि मैंने आपको बोला ये डिफ्रैक्शन ही है, राइट, ये डिफ्रैक्शन वाला पॉइंट है। सिंगल स्लिट से कैसे होता है, डबल स्लिट से कैसे होता है, उसे अच्छे से कर लेना है। बाकी पोलराइजेशन, ब्रूस्टर लॉ, ये सब नहीं है सिलेबस में CBSE में। बट मैं फिर से कहना चाहूँगा 4 से 5 <coughs> पता नहीं तबीयत खराब हो रही है मेरी, need a support my dear student, trust me, because बहुत अलग लेवल पर मैं इस समय <laughs> जुटा हुआ हूँ पूरे यूट्यूब पर। Thank you यार, आप ही लोगों का प्यार है जो मैं खड़ा हूँ। सो द पॉइंट इज़, मैं क्या कह रहा था, हाँ ये ब्रूस्टर लॉ यहाँ से मुझे याद आया कि इतनी मैंने मेहनत की है। एंड जब मैं लाइव जा रहा था शाम को 6 बजे प्रचंड बैच में, 30 बच्चे, कभी 15 बच्चे, कभी 20 बच्चे, रोना आता था लिटरली बता रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैं लगा हुआ था, चेहरे पर एक स्माइल के साथ ही पढ़ा रहा था। और जो बच्चा वो 15 20 23 बच्चा लाइव बैठता था ना, उसको पता था कि sachin sir कितने नेक्स्ट लेवल पर मेहनत कर रहे हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ मेहनत मैं हमेशा करते रहूँगा, लेकिन आपको अपने तरफ से एक स्टेप बढ़ाना होगा। आप ये वीडियो देख रहे हो जितने ही बच्चे ना, कसम से बता रहा हूँ, रे ऑप्टिक्स वे ऑप्टिक्स उससे बेहतर मैंने कभी भी वो कंटेंट कहीं पर डाला ही नहीं है। इतनी मैंने मेहनत की है और मैंने ध्यान ही नहीं दिया है कि कितने बच्चे देख रहे हैं कितने नहीं देख, क्योंकि मुझे पता है मैं दिल से मेहनत किया हूँ। आज नहीं तो कल जो बच्चे देखेंगे अपना प्यार देंगे और उन्हें वो चैप्टर इतना आसान लगने लगेगा कि उनके दिल से सिर्फ एक ही चीज़ आवाज़ निकलेगी, वाह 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 एसएसपी, वाह बड़े भैया, वाह चीकू भैया, जो प्यार से आप लोग मुझे कहते हो, पुष्पा भाव भी बोल देते हो कभी कभी। तो आइए चलते हैं dual nature of radiation and matter. चार मार्क्स का चैप्टर, CBSE 2023 वाले बच्चे बहुत ध्यान से सुने। यहाँ से आता है बच्चा लोग आप लोगों का effect of intensity of light on the photo current, effect of potential on photo electric current and effect of frequency of incident radiation and stopping potential. बहरहाल ये भी क्योंकि पूरा बारहवीं का सिलेबस प्रचंड बैच में हो चुका है, बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पढ़ना है तो चाणक्यनीति 4.0, बट अभी टाइम है, डिटेल में अगर सीखना है ना बच्चा, प्रचंड बैच जैसा कोई बैच ही नहीं है। एंड चाणक्यनीति 4.0 तो is limited for the board student, but Prachand batch में जो मैंने पढ़ाया है ना, नेक्स्ट लेवल, कुछ छूटा ही नहीं है, सब कुछ डिलीटेड टॉपिक, सब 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 कुछ, तो उसे आप देख सकते हो यार। पेज नंबर 390, 392। फिर आता है Einstein's photo electric equation, half m v square max is equal to E V naught is equal to H F minus H F naught. 393 से 395, 2 से 3 मार्क्स का question you can expect. Wave nature of matter बच्चों बहुत simple, lambda is equal to H upon P, right. तो पेज नंबर 398। इसके बाद बात करें तो एटम्स एंड न्यूक्लियाई, बहुत ही सिंपल सा चैप्टर है। अगेन ये फिर से प्रचंड बैच में बहुत डिटेल में पढ़ा हूँ, इवन एक्सरे भी पढ़ाया हूँ, तो आपका पूरा NCERT कवर है। स्पेक्ट्रम सीरीज जहाँ पर Lyman Balmer Paschen Brackett Pfund, ये सारी चीज़ें आती हैं बच्चों, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछते हैं, पेज नंबर 420 से 422। उसके बाद बात करें तो अल्फा पार्टिकल का स्कैटरिंग, रुदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट कई बार पूछता है, 415 417 पेज नंबर पर गिवन है, 3 से 5 मार्क्स का question. And my dear student, the most important, the every time if you see the physics का सैम्पल पेपर हो या फिर फिजिक्स के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हो, यू विल सी कि बोहर मॉडल से क्वेश्चन तो बनता ही बनता है। 424, 425। उसके बाद न्यूक्लियाई चैप्टर में से बहुत सारी चीज़ें कटी हुई है, यहाँ से आप बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से फिजन पढ़ लीजिए, 452 पर है। न्यूक्लियर फ्यूजन पढ़ लीजिए, जो कि आपकी किताब में सबसे लास्ट में 4-5 इक्वेशंस दिए हुए हैं कि छोटे छोटे न्यूक्लियस मिल करके कैसे बड़ा न्यूक्लियस बनाते हैं, राइट। तो प्रोटॉन प्रोटॉन साइकिल बोलते हैं उसको, प्रोटॉन प्रोटॉन मिल करके हीलियम बनाता है। वो 4 इक्वेशंस हैं, उन्हें बहुत अच्छे से करना है। अब बात करते हैं मेरा सबसे फेवरेट, मेरी आशिकी, मेरा मोहब्बत, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस। जो बच्चा इस प्लेटफॉर्म से सेमीकंडक्टर पढ़ता है उसको प्यार हो जाता है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कल शाम का प्रचंड बैच का सेमीकंडक्टर देखना ना भूलना। बहुत अमेजिंग वीडियोस, 4 से 5 घंटे में बच्चा पूरा डेडिकेट होकर के ऐसा सेमीकंडक्टर का वीडियो डाला है ना कि आप एक बार देख लोगे ना, आप आगे बीएससी करोगे, इंजीनियरिंग करोगे, कुछ भी करोगे, लाइफ टाइम तक आपको वो काम आने वाला है। और चाणक्यनीति 4.0 में तो लाइव आकर के पढ़ाएंगे। तो यहाँ से जो आपके सबसे इंपॉर्टेंट है सेमीकंडक्टर डायोड में, वो है PN junction diode under the forward bias, reverse bias, 479 and 481 page number पर है।
इसके बाद बच्चा रेक्टिफायर तो आता ही है, क्या ही बोले, half wave rectifier and full wave rectifier हर बार आता है। इसके बाद है आपका येस तीन बहुत important photo diode, light emitting diode and solar cell, खास करके इनके ग्राफ, चाहे वो सोलार सेल के हो चाहे वो फोटो डायोड के हों, अक्सर वो पूछे जाते हैं। इसके बाद लॉजिक गेट, बहुत सारे बच्चों की किताबों में ये नहीं है, बट बहुत सिंपल सा टॉपिक है, अगर आ जाए तो घबराना मत, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है CBSE पर भरोसा नहीं होता है, CBSE कहती है कि नहीं आएगा बट आ जाता है, इसलिए लॉजिक गेट एक बार ज़रूर कर लेना, बहुत सिंपल टॉपिक है, मैं आपको पढ़ा दूंगा चार सौ इक्यानवे चार सौ चौरानवे पेज नंबर पर, ठीक है। चलिए बच्चों, इसी के साथ आज के इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। अब क्योंकि आपका बड़ा भाई इस वक्त बहुत ज़्यादा आपके प्यार और सपोर्ट का भूखा है यार, कई बार बहुत ये टीचर ना सेल्फ रिस्पेक्ट का बहुत भूखा होता है, और मेरे जैसा इंसान जो आज के तीन चार साल पहले ही बहुत बड़े कंपनी को लताड़ चुका है, गलत बर्दाश्त नहीं होता बच्चा। इसीलिए लाइफ में कभी भी हमेशा एक चीज़ याद रखना, गलत कोई कर रहा है साथ नहीं देना है, और गलत के खिलाफ आपको हमेशा खड़ा होना है, ठीक है। इसीलिए आप सात आठ महीने झेलने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि चीज़ें कुछ सही नहीं हो रही हैं, क्योंकि कुछ लोग ने मुझे बोला कि बच्चों के लिए करना है, मैं चला गया अपना सब कुछ छोड़ छाड़ करके, जॉब छोड़ दिया। I was on very good platform, you know that, but अब मैं उस प्लेटफॉर्म का हिस्सा नहीं हूँ, सब कुछ छूट गया। बट अब एक मेहनत करके एक छोटा सा चैनल स्टार्ट किया। ब्लॉगिंग में तो डेली समय नहीं मिलता क्योंकि आपको पढ़ाना होता है, बट यहाँ पर बहुत डेडिकेटली काम कर रहा हूँ एस एस पी शॉर्ट्स। सो बच्चों, हाथ जोड़ करके आपका बड़ा भाई आपसे सिर्फ इतना ही रिक्वेस्ट करेगा कि ये जो चाणक्यनीति 4.0 पढ़ा रहा हूँ मैं आप लोगों को, और नीट का भी मैं आपको पूरा पूरी तरीके से जो पढ़ा रहा हूँ, ये तो मैं लाइफ टाइम तक करता रहूँगा। आप पढ़ के चले जाओगे, आपके भाई आएंगे, जूनियर्स आएंगे, सब पढ़ते रहेंगे। लेकिन ये जो चैनल पर मैं नॉलेज आप लोगों को दे रहा हूँ सिक्सटी सेकेंड के अंदर, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियोस, ऐसा क्यों होता है, राइट? बहुत काम इस पर करना पड़ता है बच्चों आपको पढ़ाने के साथ साथ। तो यार अपने दोनों हाथ जोड़ करके आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने बड़े भाई को सपोर्ट करना है तो इन चैनल का हिस्सा बनिए, प्राउडली हिस्सा बनिए। If you are a true SSPian, do not forget to subscribe SSP Shorts. Do not forget to be a part of this beautiful family and do not forget to subscribe our vlog channel. It would be a great help बच्चों, बहुत बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। इसी के साथ मैं आप लोगों से कल मुलाकात करूंगा बच्चा लोग चाणक्यनीति 4.1 के चौथे दिन में। सूज जाए पैर, चाहे कुछ भी हो जाए, कल तो मुझे पढ़ाना ही पड़ेगा, वरना आप सब लोग मुझे जान से <laughs> मार दोगे कि सर कैसे आपने रेस्ट कर लिया एक दिन, तो अब वापस आ जाओ, ठीक है। नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए बच्चा, आप देखते ही मुझे लाइव सेशन के अंदर मैं पढ़ाऊंगा ही पढ़ाऊंगा। इवन आज ही पढ़ाता, बट अगर आज पढ़ा दूंगा तो शायद कल रुक जाए, फिर दो दिन का गैप पड़ सकता है, और मैं गैप करना नहीं चाहता, सो थोड़ा सा रेस्ट मुझे देना पड़ेगा, स्वेलिंग ज़्यादा है। So see you all in the next session. Till then do whatever you want to do man, but please बच्चों, please do not forget to be a part of this family. आपके एक फैमिली का मेंबर बनने से मुझे बहुत खुशी मिलती है और मुझे और इंस्पिरेशन मिलता है कि मैं और मेहनत करूं और आगे बढ़ूं, और इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत है बच्चा लोग। Thank you so much, love you all, take care and big tight जादू की झप्पी टू ऑल माय प्यारा प्यारा बच्चा लोग। Love you all, take care.